सब्सक्राइब कीजिए MEENA boutique को और हमारे वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल का बटन ज़रूर दबाएं। आज हम एक छोटी बच्चे का एक छोटा froock बनाना सीखेंगे, एक fancy frock off shoulder frock जो कि मैं बनाने वाला हूँ। इस तरीके से off shoulder जो नीचे तक होता है वो बनाने वाला हूँ। ये आस्तीन इस तरीके से बनाऊँगा रिंकल डाल के, और ये मैं यहाँ बेल्ट लगाऊंगा इसमें एक पट्टी, ठीक है। इस तरीके से अम्ब्रेला इसमें मैं घेर डालूंगा और ये सामने एक कट लगाऊंगा, ठीक है। ये राउंड में मेरा नेक हो जाएगा, ठीक है। और ये लेस है, यहाँ पर मैं बीच कमर में जॉइंट आएगा, वहाँ पर इसको मैं लगाने वाला हूँ, ठीक है। तो इस हिसाब से अपन चलेंगे। तो ये इसमें मैं एक साड़ी, लहरिया साड़ी है और ये कॉन्ट्रास्ट मैच में इसका अस्तर लाइनिंग लगाने वाला हूँ, ठीक है। इसकी एल टोटल 28 इंची रखने वाला हूँ, ठीक है। और इसका जो चेस्ट है साढ़े अट्ठारह है, तो इसका मैं ज़्यादा ही करूँगा, साढ़े आठ इंची आस्तीन है, मोर इसकी सात इंची है। इस तरीके से इसकी नाप है। इसका करीबन shoulder है साढ़े नौ इंची और ये टोटल जो नाप है तेईस इंची मैंने इस बच्ची के shoulder जो जहाँ पर off shoulder ये आएगा वहाँ से रखा है, ठीक है। इस तरीके से अपना ये पैटर्न है। तो इसकी सबसे पहले कटिंग कर लेते हैं, किस हिसाब से करते हैं देख लेते हैं। सबसे पहले तो एक एक पार्ट चार ये ले है, डबल फोल्ड किया, डबल कपड़े को एक साथ, और चोली जो इसकी नौ इंची में रखने वाला हूँ, तो दस इंची पे निशान लगा रहा हूँ, ठीक है। साढ़े चार इंची पे मुड्डा इसका जो आर्मोल की कटिंग मैं करूँगा। ये छोटी बच्ची का टॉप है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, ये करीबन तीन चार साल की बच्ची होगी। उसके लिए मैं एक फैंसी froock, एक ऑफ शोल्डर टॉप जो है वो बनाने वाले हैं। तो इसका जो ये चेस्ट का निशान लगा लेते हैं इसमें, और ये कमर का निशान, चौथा हिस्सा जो फिटिंग का नाप है चौथा हिस्सा, और ये तीन इंच इसका नेक, ठीक है। और ये इस तरीके से मैं इसको कटिंग करने वाला हूँ और ये shoulder से इसको यहाँ मिला दूंगा। इस तरीके से आप ये एक्स्ट्रा मार्जिन रख लेते हैं इसका, ठीक है। ऊपर shoulder मैंने नौ इंची था तो उसका इसमें ज़्यादा वो महत्व नहीं आएगा, और यहाँ से इसको काट देते हैं और एक्स्ट्रा कटिंग जो फिटिंग का टाँका होगा उस तरीके से लगा लेते हैं। तो ये ऊपर की चोली है इस तरीके से आएगी, इसमें अपन इलास्टिक डाल के रिंकल डल जाएंगे, इसलिए मैं इसको बड़ा काटा हूँ, ठीक है। तो ये तो सबसे पहले लाइनिंग हो गया।
अब इसको मेन पीस ऊपर वाला जो लहरिए का एक है उसके ऊपर रख के इसको लगा लेते हैं। तो इसमें भी मैं रिंकल डालने वाला हूँ ऊपर की साइड। इसमें भी मैं कपड़ा इधर देखो इतना एक्स्ट्रा ले रहा हूँ, तो ये बच्ची का है। अगर आप बड़ों का बनाना चाहते हो तो इस उस अनुसार आपकी चोली आएगी और ये मार्जिन उस अनुसार आएगा। तो ये तो फिटिंग का अंदर वाला फिटिंग हो जाएगा। इस ऊपर वाले पे मैं एक छोटी छोटी रिंकल डाल के इसको और सेट करूँगा इसके ऊपर। तो आप बैक साथ में देखते रहिए, आपको तरीके से समझ में आएगा पूरा। अगर साथ बने रहे, वीडियो पूरा देखा तो आपको ज़रूर से समझ में आएगा और आप अपने लिए और अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं, जो भी आपकी स्थिति है उस अनुसार। ठीक है, ऊपर की चोली कट गई। अब इसका नीचे का जो पार्ट है घेर वाला अम्ब्रेला टाइप में, वो इसका काट लेते हैं एक बार। इसमें वही कॉर्न शेप में इसको अपन बिछा लेते हैं। ठीक है, ये जॉइंट नीचे से कम पड़ेगा ज़रा सा, तो इसी को मैं फोल्ड करके इसी को अटैच कर दूंगा। वही कमर का चौथा हिस्सा इसमें अपन लगा लेते हैं, प्लस टू कर लेंगे जो एक्स्ट्रा होगा। मान लीजिए बीस है तो चौबीस कर लेते हैं या बाईस कर लेते हैं। और ये ऐसे बराबर नापने का तरीका है, इस तरीके से जैसे मैंने नापा इस तरीके से शेप देके यहाँ से काट लें। ठीक है, अब इसमें चोली नौ इंची की लगा रहा हूँ छोटी बच्ची के मैं, तो ठीक है नौ इंची ऊपर रखूँगा इसको और टोटल लेंथ पे निशान लगा लूँगा। अस्तर में एक डेढ़ इंची छोटा रखूँगा, तो इसको मैं साइज छोटा है काट देता हूँ यहाँ से, ऐसे ऐसे करके फिक्स चारों तरफ से ये बराबर आ जाएगा। इस तरीके से निशान लगा लेते हैं इसके चारों तरफ से, ठीक है, आसानी से, और इसको काट देते हैं। ठीक है, ये अपना हो गया froock का नीचे का अस्तर, अम्ब्रेला टाइप में जो घेर में आएगा नीचे से राउंड में हो गया। अब इसका ऊपर का काट लेते हैं उसी तरीके से कॉर्न शेप में इसको बिछा लेते हैं। डबल कपड़ा किया और फिर उसको डबल किया, तो एक देखो कॉर्न शेप जो होता है उस तरीके से उसको बिछा लेते हैं। ठीक है, इसमें मैं जॉइंट एक साइड की तरफ रख रहा हूँ, एक ही जॉइंट रखूँगा इसमें। ठीक है, तो इसका मेजरमेंट कर लेते हैं किस हिसाब से कहाँ बैठेगा, ये बैठेगा ऐसे। ठीक है, नौ इंच ऊपर रखा और वहाँ से मैं नाप के देख लेता हूँ। इसमें इसमें भी मैं एक्स्ट्रा ही रखूँगा कपड़ा, ये यहाँ से कटिंग करूँगा। इसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ अभी, तो इसमें भी मैं एक्स्ट्रा कपड़ा ही रखूँगा थोड़ा ज़्यादा। ये देखिए, ये मैंने रख दिया इसके ऊपर। और इसमें भी साइड की तरफ जो निकला ये वाला, ये वाला जो कपड़ा है, इसमें भी मैं इसके ऊपर कमर में चुनट डालूंगा एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा गिर बनाने के लिए। थोड़ा रिंकल टाइप की ये froock बनेगी अपनी, ठीक है। तो इस हिसाब से इसको मैं अपन काट लेते हैं, ऊपर बराबर काटा और नीचे एक्स्ट्रा लंबाई।
फिक्स लंबाई लाइनिंग से थोड़ी बड़ी, ये मेन पीस है इसलिए थोड़ा बड़ा आएगा। इस तरीके से इसकी कटिंग कर लें। ये छोटी बच्ची का है, बड़ों का आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, ठीक है। अब इसकी स्लीव आस्तीन काट लेते हैं। स्लीव वही इसकी आठ इंची है तो आठ इंची पे निशान लगा लिया। ये ढाई तीन इंची पे इसका डाउन किया और इस पे ये वाला हिस्सा मैंने लगा दिया जो एक्स्ट्रा, इसमें भी मैं चुनट डालूंगा रिंकल्स, और ये वाला इसका साढ़े चार इंची मुड्डा हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कैसे निशान लगाए और ये देखिए यहाँ जुड़ेगा ये वाला पार्ट और ये ऊपर की तरफ गोलाई आ रही है गले की तरफ से, तो यहाँ से इसको गोलाई देखिए काट लेंगे। ये ऐसे यहाँ से इसको गोलाई दिया, ये ऊपर की तरफ shoulder की तरफ आएगा और ये ये इसमें भी रिंकल डल जाएंगे जब इलास्टिक डलेगा इसमें, मैं इलास्टिक डालूंगा इसमें भी, ठीक है। तो इस तरीके से ये अपना हो जाएगा। ये आगे से फोल्डिंग का एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ के, और इसको थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा ही रखें। अगर ये यहाँ तीन इंच ही काटेंगे तो थोड़ा सा छोटा पड़ता, तो आपसे एक ही बात बोलूँगा, यहाँ से इसको थोड़ा सा बड़ा रखें, ठीक है। और इसको यहाँ से काट दें, यहाँ से इसके जुड़ जाएगा shoulder, ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पार्ट ये shoulder के जुड़ जाएगा। दिखा देता हूँ आपको एक बार फिर से, ये वाला, ये देखिए ये गला आ गया ऊपर गोलाई में और ये यहाँ से यहाँ तक इसमें जुड़ जाएगा। तो ये स्लीव हो जाएगी अपनी, ठीक है। स्लीव में अस्तर नहीं लगाएंगे। अब चलते हैं, सबसे पहले स्टिच कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए ये जो अस्तर है लाइनिंग वाला, बीच सिलाई लगाई और फिर ये सीधी सिलाई लगाकर इसको गोल कर लेता हूँ और इसकी नीचे की फोल्डिंग मैं कर लेता हूँ। तो ये मैंने काम पहले कर लिया है, इसका सिलाई भी लगा दी और इसका जॉइंट भी लगा दिया जो छोटा था, और इसको गोल कर लिया, ठीक है। अब अस्तर है ये ऊपर वाला है मेन पीस लहरिए का, इसकी जो मैंने नीचे से फोल्डिंग कर ली है एक तरफ से, ठीक है। और इसमें मैं ऊपर की तरफ अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा अपन ने छोड़ा था इसमें, उसमें बारीक बारीक रिंकल डाल लेते हैं। गेदर होती हैं रिंकल्स छोटी छोटी, आप इस तरीके से छोटी छोटी गेदर्स पूरे में डाल लें, उतनी ही डालें जो उस, उसके गोलाई में आ जाए। इस कपड़े में जो पहले अपन ने गोल किया था अस्तर, उसके गोलाई में आ जाए। और इसको यहाँ से भी फोल्ड कर लेते हैं, ठीक है। ये मैं सामने से मेन पीस को खुला रखूँगा। इसका बी सेंटर करते हैं और दो साइड हो जाएंगी, तो ठीक है। ये बी सेंटर ये करूँगा और इसका जो जॉइंट है मैं बैक में छोड़ूंगा उसको, तो ये वाला फ्रंट हो जाएगा, इसको मैं फ्रंट बना लूँगा। तो इसको मैं यहाँ से जोड़ूंगा नहीं, एक पार्ट ही जोड़ूंगा इस तरीके से। और ये गेदर वाला इसका हिस्सा इसके पूर्व चारों तरफ से मैं अटैच कर देता हूँ।
इस तरीके से चारों तरफ अटैच, बराबर बराबर दबाव देखिए, इसका जो मार्जिन है एक सेंटीमीटर का, उतना ही आप इसको मार्जिन लेके सिलाई करें, अटैच करें। इसके देखिए ये मैंने चारों तरफ इसके बराबर रिंकल डाल के इसके चारों तरफ अटैच कर दिया है। ठीक है, इस तरीके से ये मेरा सामने वाला हिस्सा रहेगा, इसको मैंने खुला ही रखूँगा ऐसे। ये जो मेरा लाइनिंग है इसमें ये शाइनिंग वाला है, शैटून है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, अब इसकी चोली तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले तो इसके ऊपर इसको अटैच करेंगे। अटैच करने के लिए सबसे पहले मैं इसके ऊपर रिंकल डालूंगा चारों तरफ पहले तो। ठीक है, ये देखिए मैंने रिंकल छोटे छोटे छोटी छोटी रिंकल डाल दी हैं, ज़्यादा ज़्यादा नहीं, छोटी छोटी, काफ़ी दूरी में, क्योंकि इसमें कपड़ा अपन ने ठीक ठाक ही रखा है, इसलिए छोटी छोटी ठीक ठाक ही रखी हैं। ये दोनों में डाल ली, दोनों पार्ट में। अब इसको अटैच कर लेते हैं। तो ये एक बैलून स्टाइल में भी थोड़ा सा लुक आता है इसका, थोड़ा थोड़ा, और इस तरीके से इसको चारों तरफ से अटैच सिलाई लगाकर कच्ची कर लेते हैं। ठीक है, इसको चारों तरफ से अपन ने अटैच कर लिया। अब इसमें स्लीव जोड़ लेते हैं आस्तीन। ठीक है, तो स्लीव जोड़ने का तरीका जो अभी अपन ने कटिंग की थी उस हिसाब से जोड़ना है। ये पार्ट उठाया एक इस पे, और ये कोना सा जो दिख रहा है इस पे, यहाँ से यहाँ तक स्लीव लंबाई वाली नीचे रख दी और ऊपर से जोड़ लेते हैं। जो गोलाई वाला, जो गोल अपन ने ऊपर की तरफ से काटी थी आस्तीन, उस तरफ से अपन इसको काट कटी हुई है गोलाई, उस तरफ से अपन इसको जोड़ देते हैं। ऐसे ही चारों पल्ले जोड़ लेते हैं एक एक करके, उल्टे सुलटे। राइट और रॉन्ग साइड कपड़े का ध्यान जरूर रखें, राइट साइड ही जोड़ें आप। ठीक है, तो इस तरीके से इसको यहाँ से जोड़ देते हैं। दूसरी चोली उठाई और उसको जोड़ देते हैं आस्तीन, आस्तीन और shoulder अटैच हो जाएगा इसका एक एक एक। इस तरीके से ये चारों जोड़ लेते हैं। ठीक है, ये मैंने चारों पल्ले इसमें जोड़ दिए हैं। अब क्या करते हैं, आगे का पोर्शन देख लेते हैं। अब इसमें आस्तीन है इसकी आगे, तो इसमें भी मैं इलास्टिक लगाऊंगा। ये तो आस्तीन अपने सात इंची मोरी थी छोटी बच्ची की, तो टोटल सात इंची इसमें इलास्टिक काट लेते हैं। ठीक है, और इसको यहाँ से इस तरीके से लेके इलास्टिक को लेके और यहाँ से पक्का करके इलास्टिक लगा देते हैं इसमें साथ में ही। ये देखिए यहाँ से मैंने पक्का किया, और अब इस इलास्टिक के ऊपर मैं सिलाई नहीं लगाऊंगा, जस्ट इसके पास में लगाऊंगा। यहाँ से तो मैंने पक्का कर दिया, आगे सिलाई में निकलेगा नहीं, और इसके जस्ट पास में सिलाई लगाकर इसको पूरा पक्का कर लेता हूँ। आप एक, अगर आपसे ये नहीं लगता तो एक और चीज़ बता देता हूँ, आप सीधा पहले एक फोल्डिंग कर लें और फिर इलास्टिक डाल के दोनों दोनों मुंह बंद कर दें और फिर खींच के रिंकल्स बराबर कर लें, तो वो तरीका भी हो जाएगा। इस तरीके से मैं तो एक्सपर्ट की तरह होते हैं तो ये डाल लेते हैं। तो इस तरीके से इलास्टिक दोनों में लगा लेना आपको, ठीक है। दोनों में इलास्टिक लग चुका है और इसकी अब साइड लगा देते हैं, दोनों साइडें आज पैक कर देते हैं, इसकी गोल कर देते हैं इस तरीके से। थोड़ा सा कोई एक्स्ट्रा कपड़ा निकले तो निकल जाने दें। आस्तीन के ऊपर दबाव आस्तीन की तरफ ही रखें दोनों मेन पीस का हमेशा। मेन गलतियाँ यही करती हैं अक्सर लेडीज़ें, सीखती हैं तो दबाव एक नीचे जा रहा है एक ऊपर जा रहा है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, आस्तीन की तरफ ही दबाव होना चाहिए हमेशा। तो इस तरीके से दोनों साइड हो चुकी हैं, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे अपन, इसमें पट्टी लगाएंगे। अब इसमें पट्टी लगा देंगे, बाद में लगाएंगे, पहले इसमें इसका जो चौड़ी है वो जोड़ेंगे। इसका बीच सेंटर के चार कुटके कर लें, दो तो साइड के हो जाएंगे और एक बीच में लगा लें दो कुटके यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। और ऐसे ही उस जो नीचे वाली अपन ने घेर बनाया है वो लगा लें और सामने की तरफ इसका कर देंगे। एक जो सामना वाला हिस्सा रखेंगे वो सामने की तरफ रख दें, जो खुला छोड़ा था अपन ने नीचे वाले पार्ट में उसको बीच सेंटर पे किया, सामने की तरफ रखेंगे उसको और इसको चारों तरफ गोलाई में घुमाकर रख दें। मेजरमेंट पूरा फिक्स रखें चौड़ी का, पहले ही नाप लें। अब अगर कमर चौबीस है तो उसको चौबीस की जगह प्लस दो करके छब्बीस इंच तैयार कर लें। बच्चों में तीन इंची भी तैयार कर सकते हैं। ऐसे ही चेस्ट में है, चेस्ट में भी फिक्स में दो इंची, तीन इंची या चार इंची आप एक्स्ट्रा रख के और मार्जिन अलग से रख के कर सकते हैं। तो ये मैंने इसकी अटैच कर दी है चौड़ी, ये मेरा सामना हिस्सा हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। अपना ऑफ शोल्डर टॉप है, अपना रूप लेने लगा है, ठीक है। अब इसमें ये देखिए, इसमें जो ये अपन ने ये बीस कमर पे एक लेस है तो ये लेस लगा देता हूँ इस पे, और इसमें मैं बीच बैक की तरफ जो लूप्स होते हैं बांधने वाले वो वाला हिस्सा लगाऊंगा, ठीक है। अब इसके गले में एक पट्टी लगा लेते हैं। अब गले का काम बाकी बच रहा है तो सबसे पहले गले पे एक पट्टी लगा लेते हैं, ठीक है। गले पे पट्टी आप उरेब की लगा लें या आड़ी पट्टी लगा लें, चौड़ी एक, एक सवा इंची चौड़ी पट्टी काट के इसके चारों तरफ लगा दें। इसके अंदर अपन इलास्टिक लगाएंगे तो वो एक रिंकल्स का रूप ले लेगी अच्छी वाली और shoulder के ऊपर आ जाएगी नीचे की तरफ। shoulder जो होता है shoulder से थोड़ा सा तीन इंच नीचे आएगा ये shoulder अपना ऑफ शोल्डर टॉप है, एक फैंसी froock है। तो ये इलास्टिक, अब इसमें ये पट्टी लग चुकी है अपनी, ठीक है। अब इसमें इलास्टिक लगा देते हैं। इलास्टिक देखो मैंने ये इलास्टिक काटा है पूरा तेईस इंची, मैंने राउंड में shoulder की नाप ली है तेईस इंची, ऊपर से थोड़ा नीचे shoulder से डाउन करके अगर बच्चे की नाप लेते हैं तो तेईस इंची नाप ली है। और इसको गोल कर लेते हैं, यहाँ से सिलाई लगा कर इसको पैक कर लेते हैं इस तरीके से।
तेईस की जगह आप इलास्टिक में आपको बोलूँगा एक दो इंची कम रखें। अगर बीस इंची भी आप रखते हैं ना, तेईस की जगह राउंड में नाप आ रही है तो बीस इंची रखते हैं तो तीन इंची थोड़ा खिंचाव के लिए चाहिए, shoulder से डाउन नहीं जाएगा वो। तो कोशिश यही रहे कि आप तेईस इंची की जगह बीस इंची ही लें। मैंने इसमें बीस इंची ही काम में लिया है तो मैं थोड़ा सा दोबारा बता दूं आपको। और इस तरीके से आप इसको इला, इला, इलास्टिक को इसके अंदर दबा के फिक्स अटैच कर लें। इसको इलास्टिक के ऊपर सिलाई न लगाएं, जस्ट पास में सिलाई लगाएं। घूमने के लिए जगह चाहिए इसको, चारों तरफ रिंकल्स बनेंगी तो उसके लिए इलास्टिक घूमना चाहिए। तो इसके जस्ट पास में से एकदम फिनिशिंग से नीचे वाले कपड़े को भी निकालते रहें और इलास्टिक अपना लग चुका है बराबर इस तरीके से। और ठीक है, इलास्टिक लग चुका। अब इसका बीच का नाप कर लेते हैं। इसका करीबन साढ़े चार इंची इसके बीच सेंटर में, बीच सेंटर करके और चौड़ाई पे साढ़े चार इंची पे स्टेप अटैच कर देते हैं छोटी छोटी। ये सात इंची स्टेप काटी है जो तीन तीन इंची रह जाएंगी, तो ये स्टेप अटैच कर देते हैं बीचों बीच इसके, ठीक है। और इस तरीके से अपने एक fancy top off shoulder top बन के तैयार है बच्ची का फैंसी लहरिया सावन में। आप भी बनाएं, अपने लिए बनाएं और अपने बच्चों के लिए बनाएं। एनी और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप एक comment बॉक्स में मुझसे comment करके कुछ भी पहुंच सकते हैं। तो इस तरीके से ये फैंसी टॉप है और यहाँ पर इसमें ये बूटियाँ हैं एक छोटी छोटी, यहाँ पर और अटैच कर देंगे। जो मेरा हाथ का काम है वो मैं हाथ से अटैच कर दूंगा। तो कल फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thanks for watching me. धन्यवाद।